नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती बर्थी भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल Rupa Green Garden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको। तो दोस्तों, आज एक मैं बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे बात करूँगी और शेयर करूँगी आप लोगों के साथ में कि मैंने कौन सा ऐसा उपयोगी काम किया है जो आप लोगों को भी कर लेना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, और यहाँ से देखिए थोड़ा सा अपडेट में दिखा देती हूँ अपने गार्डन का, क्योंकि बहुत ही सुंदर सुंदर फ्लावर खिले हुए हैं और इधर हमारी पिटूनिया बहुत ही अच्छे से ब्लूम हो रही है और इस तरफ में हमारे पेंजी कुछ डांठा से कुछ ये कॉस्मोस है और ये क्लांचो है, इधर हमारा कोलुंडोला और उधर हमारे बरबीना, और ये बहुत ही सुंदर सुंदर फ्लावर बहुत ही मन को मोह लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, टॉपिक पे आ जाते हैं। तो दोस्तों, अभी ये मौसम ऐसा है कि अब गर्मी तेज़ होने लगी है और धूप भी बहुत ज़्यादा होने लगी और जिसके छत पे गार्डन बने हुए हैं वहाँ तो कोई सपोर्ट नहीं होता है, जिसके एकदम दिन भर तेज़ धूप होती है। और अब मार्च आने वाला है, इस फरवरी समझो ख़त्म ही हो गया है, तो मार्च तो शुरुआत ही हो रही है। तो हमें अभी इस समय बहुत ही तेज़ धूप में हमारे जो प्लांट की रंगत ख़राब हो रही है और झुलस रहे हैं, ख़राब हो रहे हैं। तो हमें अभी क्या करना चाहिए जिससे हम अपने प्लांट को बचा सकें। और क्योंकि जिसका गार्डन छत पे मोस्टली सभी का, ज़्यादातर लोगों का छत पे ही रहता है गार्डन, तो उसे दिन भर की धूप तेज़ होने लगी है बहुत ज़्यादा, तो हमें अभी क्या करना चाहिए। और मैं बताती हूँ कि मेरे कुछ प्लांट थे, उनकी रंगत क्या हो गई है, कैसे हो रहे हैं वो, ये भी मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। तो चलिए ये देखिए हमारे प्लांट की हालत क्या हो रही है। ये देखिए ये दोस्तों, यहाँ दीवार पे दिन भर की धूप आती है, तो हमारे ये देखिए ये नेस्टेशियम का क्या हाल हो रहा है, पूरे पत्ते झुलस रहे हैं, पूरे पत्ते। ये देखिए ये स्टेम भी ख़राब हो रही है, पूरा ये पीले पड़ के पत्ते हमारे ख़राब हो रही है। और ये देखिए ये स्टेम भी पूरी एकदम सूख रही है, क्योंकि यहाँ सुबह से ही धूप आती है और पूरे दिन धूप रहती है। तो ये देखिए इधर हमारे ये वेस्टर्न फंड ये भी पूरा जल रहा है, पूरी पत्तियाँ इसकी जल रही है।
और दोस्तों, मेरे यहाँ से यहाँ तक के दिन भर की धूप आती है तो देखिए मेरे सारे प्लांटों का क्या हाल हो रहा है। ये देखिए, ये जो हमारे ड्रेसिना के प्लांट है, ये भी पूरे सूख रहे हैं। ये देखिए पत्ते इनके देखिए कितने बेकार हो गए हैं। ये इनकी रंगत ख़राब हो रही है। ये देखिए पूरे पत्ते पीले पड़ रहे हैं। और इस तरफ़ में भी ये देखिए, क्योंकि यहाँ हमारे यहाँ सुबह से धूप आके और एकदम छः बजे तक की धूप रहती है तो उस धूप में हमारे पत्ते, हमारे जो प्लांट के पत्ते हैं वो बहुत ही ख़राब हो रहे हैं, पूरे सूख रहे हैं। तो हमें क्या करना चाहिए? तो दोस्तों ये देखिए, मैंने यहाँ पर नेट लगाई है। क्यों? कि अगर नेट नहीं लगाएँगे तो बिल्कुल हमारे जो प्लांट है उनकी पूरी रंगत ख़राब हो जाएगी और हमारे पत्ते, जो प्लांट के पत्ते हैं पूरी झुलस जाएगी। तो इस तरफ़ में तो मेरे कुछ पहले से ही थी ये नेट वहाँ पर, क्योंकि मेरे इंडोर प्लांट रखे रहते हैं, लेकिन इस तरफ़ से ये जो खुला है, इस तरफ़ से पूरी धूप इस तरफ़ में आती है, तो वो धूप के कारण पूरे हमारे प्लांट ख़राब हो रहे थे। तो मैंने ये कल नेट डाली है और दोस्तों ये पूरी नेट मैंने अकेले ही बांधी है चेयर पे चढ़कर, क्योंकि आप लोगों को तो पता है कि पूरा काम मैं खुद ही अकेली करती हूँ अपने गार्डन का, तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो ये देखिए, ये पूरी मैंने नेट यहाँ से लेके पूरा मैंने, क्योंकि थोड़े से इस एरिया में तो मेरा शेड डला है, लेकिन यहाँ मैंने ओपन रखा है क्योंकि धूप भी ज़रूरी है, एकदम हम बंद नहीं कर सकते हैं क्योंकि छत मेरा थोड़ा बहुत बड़ा है, <laughs> ज़्यादा तो नहीं कह सकती। तो मैंने थोड़ा सा ये ओपन एरिया रखा है कि कुछ प्लांट को जहाँ धूप में रख सकते हैं और फिर मैं बाद में इसको कवर कर दूँगी। और बाकी मैंने इस तरफ़ से यहाँ से यहाँ तक पूरे में मैंने ये डबल नेट करके डाल दिया और इस तरफ़ में ये सिंगल नेट डली हुई है, तो मैंने ये डाल दिया है ताकि मेरे, देखिए अभी तो यहाँ पर बहुत तेज़ धूप आ जाती है, लेकिन अभी यहाँ धूप नहीं आई है क्योंकि नेट के कारण थोड़ा सा बचाव हो गया है। अब ये है कि जैसे पहले छः घंटे बारह घंटे की धूप पड़ती थी, लेकिन अब ये है कि शाम शाम की धूप इस तरफ खुला ओपन एरिया है, तो यहाँ की शाम शाम की धूप पड़ेगी हमारे जो जितने भी प्लांट हैं तो वहाँ पर थोड़ा बहुत पड़ेगी, लेकिन जो दोपहर की तीखी धूप है उससे बचाव हो गया है हमारे। और क्योंकि इस तरफ में हमारे ये मनी प्लांट भी रखे थे तो ये भी बहुत ही ख़राब हो रहे थे, इसलिए आप लोगों को भी जिसका छत है और खुला एरिया है जहाँ बहुत तेज़ धूप आती, दिन भर की धूप आती है, तो उन भाई बहनों को तो ये काम कर लेना चाहिए, क्योंकि हमारे जो इतनी मेहनत से हम जो प्लांट लगाते हैं और इतनी मेहनत करते हैं उनको सजाने के लिए, उनमें आ, मतलब दिन रात एक कर देते हैं तो अगर हमारे जो प्लांट है ख़राब होंगे तो हमको बहुत ही बुरा लगेगा। तो इसलिए आप लोगों को भी ये चीज़ कर लेना चाहिए और ये बहुत ही उपयोगी बात है क्योंकि अब मौसम आ गया है नेट लगाने का। तो मैंने इसीलिए सोचा कि क्यों ना मैं आप लोगों के साथ में ये बात शेयर कर लेती हूँ। तो दोस्तों, वीडियो में इतना ही। तो आप भी ये काम कर सकते हैं और अगर जिसे किसी ने नहीं किया है तो अप्रैल, मार्च मार्च में तो बहुत तेज़ धूप होने ही लगी है दोस्तों। तो आप मार्च तक के या अप्रैल तक के तो अप्रैल में तो पक्के से ही आपको ये काम करना ही पड़ेगा क्योंकि अप्रैल तक के तो बहुत ही तीखी धूप हो जाती है। तो दोस्तों, वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों, कमेंट्स करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।